नवश्का दोस्तों वेलकम टो बंडेकर्स किचन आज हम तीन तरीके से आलू पराठा कैसे बनाया जाता है वह देखने वाले हैं तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं और यह आलू पराठा मैं अभी देखे खोल के दिखा रही हूं कितने अच्छे से आलू फैला हुआ और बह मैंने लिया है पोटाटो का दुकस किया हुआ लिया है जिसे की वह बारिक रहे और हाफ टेबल स्पून मैंने लिया करी लियूस उसे भी अच्छे से चौप कर लिया है और चार हरी मिर्च लिया है अच्छे से चौप की हुई और फिर लिया है हाफ टेबल स्पून मैंने ल और एक टेबलबस्पून मैंनी लिया है गर्मासाला और हाफ टी स्पून लिया है धे अल्दी और नमक स्वादानुसार इस तरह से इंग्रेडेंट्स ले ले जये है हाफ टेब्ल सपून मेंने लिया जो आम्चीर पॉर्ड रहता है आप अशे मैश कर लेका है तike अच्छे से मैश कर ले और इसका डो बना ले Should दो बनाते वक्त इसमें पानी की जुरत नहीं है जो आलू में जो पानी रहता है उससे अपना अच्छा से डो बन जाता है और अगर आपको महसूस होई पानी के जुरत है यह डो बनाने के लिए तो हाथ में थोड़ा सा दो-चार बुंद पानी ले लेकिन मुझे तो इसमें जुरत नहीं पड़ी तो अच्छा से डो लगा के इसे अच्छे से 10 मिनिट के लिए रेस्ट करने दे और फिर इसके हम पाराटे बना लेंगे वैसे ही जो आपन सिंपल रोटी बेलते हैं उसे के तरह हमें इसके पाराटे बेलने हैं ऐसे पाराटे लेले एक लोई लेले उस के साथ भी खा सकते हैं ब्रेकफास्ट में भी आसान इसे बन जाता है इस तरह से हमारा पराठा बन गया अब यह सिकने के लिए रेडियो हो गया अभी हम इसे तवे पर डाल देते हैं अब इसे अच्छे से दोनों तरफ से अच्छे से घी लगा लें अगर आप गीना पसंद करते हो तो उसमें आप तेल भी लगा सकते हो और इसे फ्लिप कर दे और देखिए दोनों तरफ से अच्छे से सिख भी गया और अच्छे से फूल भी जाते हैं यह तो यह हमारा आल् तरीका पराठा बनाने का अब यह दूसरा पराठा भी मैं सेख के दिखा देती हूं इसे फटा फटा ऐसे ही सेखना है दोनों तरब घीला का लेना है और सेखना है यह बहुत ही अच्छा नाश्ता बन जाता है सुबह सुबह और इसमें जिनको जो आलू की जो फिलिंग्स रह अब हमारा दूसरा तरीका जिसमें हम आटा ले लेंगे एक बॉल में उसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इस आटे को हम गुंद लेंगे पानी से गुंद लेंगे अच्छा सॉफ्ट डो हमें बनाना है इसका इसलिए हमें अच्छा से इसे गुंद लेना है और सॉफ मिनिट के लिए रख दे अब क्या करेंगे हम जो आलू है उसे बॉइल किया हुआ उसे कद्दू कस कर लेंगे और फिर उसमें वन टेबल स्पून हम डालेंगे चॉप किया हुआ अनियन और फिर दो हरीमिर्च डाल रियो में चॉप की हुई और एक टेबल स्पून में डाल र करी लिवस चौप की हुई और वन टेबर स्पून डाल रियो में उसमें हराधनिया चौप किया हुआ और स्वाधानुसार नमक और इसमें डाल सकते हैं यह जो आमचुर पाउडर है वह भी डाल दे वन टीस्पून उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है और हल्दी पाउडर हाफ टीस्पून और वन टीस्पून डालेंगे हम इसमें लाल मिर्च पाउडर तो अब इसको अच्छे से हमें मैच कर लेना है मिक्स कर लेना है और यह देखिया ऐसे डो टाइप बन जाता है तो यह जो है आटा अभी हमें इसे फिर से गुंड लेना है बहुत ही बढ़िय इस टैप में हमें क्या करना है दो रोटिया सेम साइस की हमें बेल लेना है जैसे यह मैंने रोटी बेल ली है तो इसे में साइड में रख दूंगी और अभी मुझे दूसरी रोटी बेलना है इसमें हमें क्या करना रोटी के ऊपर हमें फिलिंग्स डालनी है जैसे यह रोट आए सब्सक्राइब और चपना और समय के लिए अच्छे ठाहना चिपां जा है थम से की अत्चे भी खुड़ीलिक हें को पर ये कई तरह सा chegar बसुत stop की अपर धा ऑन बड़ें है और जाए लिए उसके लिए बना है फाइदे मंदे हैं जिनको फिलिंग बरना नहीं आता है तो यह ऐसे फटा फट दो रूटी बना के और बीच में फिलिंग डाल क्या का सकते हो इसमें जैसे आपने आलू के जो फिलिंग डाली है उसके उपर आप चीज भी डाल सकते हैं बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस तरह से हलके हाथ से इसे चला लेना है क्योंकि अगर ज्यादा जोर नहीं लगा रहा है हमें अगर ज्यादा जोर लगाएंगे तो फिलिंग बहार निकल क्रीबाता है आप बना कर देखें अब बहुत ही इसी रसेपी है और कोई भी स्टुडांट हो या फिर कोई हासवाइफ से आराम से बना सकता हे ये इस तरह से बहुत ही कुप्सुरत ही ये सिख जाता है और ये हमारा पाराथा अभी बनेक्टे रेडि हो गया और रिदर बी बिच में center में मोटी रहेगी और उपर के side में पतली रहेगी और उसे ऐसे ही देखि उपर लाते जाना है ऐसे पूरी को fold करते जाना है, और यह ऊपर आ जाएंगा जो पूरी है उपर और जो filling है वो अंदर चली जाएगी और इसे थोड़ा सा ऐसे फिर प्रेस कर ले और फिर इसका पराठा बेल ले यह कॉमन तरीका है बनाने का यह ज़्यादा तर लोग इसमें बना लेते हैं लेकिन किसी किसी से नहीं बनता तो फिर आगे के दो जो मैंने वेज बताए पराठा बनाने के वो आप बना सकते हैं इस तरह से इसमें भी घी वगरे लगा ले दोनों साइड से घीया तेल लगाए और फिर इसे फिलिप कर ले बहुत बढ़िया और ये भी हमारा पराठा बन के रेडी हो जाता है तो फिर खाईए खिलाईए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए